Circles के एक्स्ट्रा क्वेश्चन के हमारी सीरीज का ये फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है। RS Aggarwal के अंदर एग्जाम्पल नंबर 17 है ये और RD Sharma के अंदर एग्जाम्पल नंबर 4 है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है, a circle is touching the side BC of triangle ABC at P। एक ट्राइंगल है ABC, देखिए ये रहा triangle ABC और एक सर्कल है जो side BC of the triangle ABC को टच कर रहा है पॉइंट P पर, ठीक है। टच कर रहा है, इसका मतलब ये हो गया कि BC इस सर्कल के लिए tangent है। आगे देखते हैं और क्या बोला है, and touching AB and AC produced at Q and R respectively. AB produced को और AC produced को टच कर रहा है Q पर और R पर। यहाँ पर भी देखिए टचिंग वर्ड यूज किया हुआ है, इसका मतलब ये हो गया कि ये जो AB produced है, आप AQ बोल सकते हैं इसको, कि ये जो AQ है ये सर्कल के लिए tangent है और AC produced मतलब ये जो AR है ये भी सर्कल के लिए tangent है। क्या प्रूव करने बोला है आपको? Prove that AQ is equal to half of perimeter of triangle ABC। ये रहा AQ, तो आपको AQ is equal to half of perimeter of triangle ABC ये प्रूव करने बोला है। इस क्वेश्चन को आप ऐसे पढ़ने की जगह ऐसे समझे कि आपको ये प्रूव करना है कि perimeter of triangle ABC is equal to 2 times of AQ। अब देखिए इसको प्रूव कैसे करेंगे हम। क्वेश्चन ने बोला भाई कि ये जो सर्कल है ये AB produced को और AC produced को टच करता है पॉइंट Q और पॉइंट R पर। इसका ये मतलब हो गया कि AQ और AR ये दोनों tangents है सर्कल के। और देखिए दोनों tangents हम कौन से पॉइंट से ड्रॉ कर रहे हैं, पॉइंट A से। हम जानते हैं एक थ्योरम होता है कि tangents drawn from an external point are equal in length. तो AQ और AR दोनों सेम पॉइंट से ड्रॉ हो रहे हैं तो दोनों का लेंथ इक्वल होगा। तो हम ऐसे लिख सकते हैं, देखिए since tangents drawn from an external point are equal in length, तो जब tangents का लेंथ इक्वल होगा तो फिर AQ और AR इन दोनों का लेंथ इक्वल होगा, ठीक है। और वैसे ही आप ध्यान दीजिए BQ और BP ये दोनों देखिए सेम पॉइंट से ड्रॉ हो रहा है B से, तो BQ और BP दोनों का लेंथ इक्वल होगा। वही same reason, tangents drawn from an external point are equal in length, तो हम इसके साथ साथ लिख देते हैं therefore BQ is equal to BP। और वैसे देखिए CP और CR, CP and CR both are tangents drawn from an external point C, तो CP और CR इन दोनों का भी लेंथ इक्वल होगा। तो ये भी हम साथ साथ लिख देते हैं, therefore CP is equal to CR। अब ये तीनों तो इक्वल हो गए, AQ और AR equal हो गया, ठीक है, BP और BQ भी इक्वल हो गया, ठीक है, CP और CR भी इक्वल हो गया, ठीक है। क्या प्रूव करना है आपको? AQ is equal to half of perimeter of triangle ABC। और इस क्वेश्चन को हम ऐसे प्रूव करने के बारे में सोच रहे हैं कि perimeter is equal to 2 times of AQ। अब देखिए Perimeter को 2 टाइम्स ऑफ AQ prove करना है। अब हम पहले देखते हैं perimeter of triangle ABC वो किसके इक्वल आ रहा है।
तो मैं ऐसे लिख सकते हैं perimeter of triangle A B C is equal to A B plus B C plus C A. अब perimeter of triangle A B C आ गया है A B plus B C plus C A के इक्वल, लेकिन आपको चाहिए कि perimeter of triangle A B C का आंसर आए two times of A Q के इक्वल। अब two times of A Q के लिए पहले आपको देखना है कि ए क्यू कैसे आए। यहाँ पर देखिए फिगर में ये रहा ए क्यू। ए क्यू कैसे आएगा जब आपके पास A B plus B Q होगा। ए बी और बी क्यू इन दोनों को ऐड करने पर आपको ए क्यू मिलेगा। यहाँ पर ए बी तो है लेकिन यहाँ पर अभी आपके पास बी क्यू है नहीं, तो बी क्यू कैसे आएगा? अब इस इक्वेशन में हम बी क्यू कैसे लाएं? अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि बी क्यू और बी पी तो इक्वल है। इस इक्वेशन में कहीं बी पी भी मिल जाता है तो हम बी पी की जगह बी क्यू लिख सकते हैं। तो आप देखिए इस इक्वेशन में कहीं पर आपको बी पी मिल सकता है क्या? यहाँ पर बी सी है तो हम बी सी को ब्रेक कर सकते हैं बी पी प्लस पी सी में। तो जब ये B C B P plus P C में ब्रेक हो जाएगा तो हम इस बी पी की जगह बी क्यू लिख सकते हैं। देखिए पहला काम ये करते हैं, ए बी की जगह ए बी, बी सी को ब्रेक करेंगे हम बी पी प्लस पी सी में और सी ए को सी ए छोड़ देंगे। तो ए बी को ए बी रखते हैं और बी पी की जगह बी क्यू लिख देते हैं। ये बी पी जैसे बी क्यू में कन्वर्ट हो गया तो ए बी और बी पी अब A B plus B Q में कन्वर्ट हो गया, और A B plus B Q किसके इक्वल होता है? ए क्यू के इक्वल। इसकी जगह तो आप ए क्यू लिख सकते हैं यहाँ पर, लेकिन अभी ये पी सी और सी ए भी तो बच गया, इसका क्या करना है आपको? तो जैसे आपने यहाँ पर किया था बी पी की जगह बी क्यू लिख रहे हैं, वैसे सेम काम यहाँ पर करेंगे, सी पी की जगह सी आर लिख देंगे। तो अभी जो ए सी प्लस सी पी मिल रहा है आपको, अगर आप सी पी की जगह सी आर लिखते हैं तो आपको ए सी प्लस सी आर मिल जाएगा। ए सी और सी आर किसके इक्वल होता है? ए आर के इक्वल। तो यहाँ पर तो ए आर आ जाएगा, लेकिन आपको तो ए क्यू चाहिए। तो फिर क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ए क्यू और ए आर तो इक्वल होता है। तो अगर हम इस सी पी और सी ए को, इस सी पी और सी ए को अगर हम ए आर में कन्वर्ट कर देते हैं तो ए आर को हम ए क्यू में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि ए आर और ए क्यू तो इक्वल होता है। तो बस क्या करना है, जैसे हमने यहाँ पर ये बी पी की जगह बी क्यू लिखा है, वैसे यहाँ पर सी पी की जगह सी आर लिख देते हैं। तो ये रहा सी पी, सी पी की जगह लिख रहे हैं हम सी आर, सी ए को सी ए छोड़ देते हैं। ये सी आर और सी ए मिलके हो जाएगा ए आर। ए बी और बी क्यू तो ए क्यू हो ही गया था, अब ये सी आर और सी ए ये मिलके हो जाएगा ए आर। और अब यहाँ पर देखिए A Q plus A R, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं A Q plus A Q, और A Q plus A Q किसके इक्वल हो गया, two times of A Q के इक्वल हो गया। ये सब हो कैसे रहा है, आप इसको इक्वेशन वन नेम दे दें, इसको इक्वेशन टू नेम दे दें, इसको इक्वेशन थ्री नेम दे दें। और आपको यहाँ पर देखना बी पी की जगह आपने बी क्यू लिखा है, पी सी की जगह आपने सी आर लिखा है, तो ये दोनों कहाँ से आ रहे हैं, इक्वेशन टू एंड थ्री से आ रहे हैं। तो यहाँ पर हम ब्रैकेट में लिख सकते हैं फ्रॉम इक्वेशन टू एंड थ्री।
और यहाँ पर देखिए हम ए आर की जगह ए क्यू लिख रहे हैं, ये कैसे आ रहा है, फ्रॉम इक्वेशन वन, तो वो भी हम ब्रैकेट में लिख के दिखा देते हैं, फ्रॉम इक्वेशन वन। तो perimeter of triangle ABC हो गया है टू टाइम्स ऑफ ए क्यू के इक्वल। आपको प्रूव क्या करना था कि ए क्यू है half of perimeter of triangle ABC, तो बस इस टू को हम नीचे ले आएंगे, जो प्रूव करना है वो प्रूव हो जाएगा। ठीक है, आइए, therefore AQ is equal to half of perimeter of triangle ABC। यही प्रूव करना था आपको, प्रूव। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। ये क्वेश्चन आपको ऐसे भी मिलेगा जैसे यहाँ पर आपको ये प्रूव करने बोला है कि AQ is equal to half of perimeter of triangle ABC। इस क्वेश्चन में कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपको ए क्यू का लेंथ दिया हुआ रहता है, जैसे ए क्यू बोला हुआ रहेगा आपको ट्वेल्व सेंटीमीटर, ट्वेंटी सेंटीमीटर, ऐसा कुछ। ए क्यू गिवन होगा और आपको पेरीमीटर फाइंड करने बोलेगा क्वेश्चन में, तो आपको इस क्वेश्चन को ध्यान रखना है कि बिल्कुल ऐसे ही सॉल्व करना है। पेरीमीटर आ जाएगा two times of A Q के इक्वल, वहाँ पर बस आपको अब ए क्यू का वैल्यू पुट कर देना है, मतलब ये वाला स्टेप आपको सॉल्व नहीं करना है। ए क्यू का वैल्यू पुट कर देंगे तो आपको पेरीमीटर का आंसर मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद वाले क्वेश्चंस को आप नेक्स्ट वीडियो से देख सकते हैं। वीडियो के एंड में आपको लिंक मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आप सारे क्वेश्चंस को चेक कर सकते हैं जिनका मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। Thank you.